Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट थ्री, आपका थर्ड यूनिट है जो कि आप पढ़ रहे हैं Bsc 2nd semester के लिए, ठीक है, Bsc 2nd semester के लिए थर्ड यूनिट है आज आपका। इसका सेवन्थ क्वेश्चन है। इससे पहले हमने एक से लेकर छः तक को एक एक करके डिस्कस कर लिया है, जो कि आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आज का क्वेश्चन है आपका सेवेंथ, कह रहा है न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, विस्तार से समझाइए। न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, इनको आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। दूसरा पूछ रहा है न्यूक्लियोसाइड क्या होते हैं। पहला क्या था, न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, दूसरा कह रहा है न्यूक्लियोसाइड क्या होते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं और इसकी संरचना समझाइए। तो न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड दोनों आपको बताना है कि ये क्या होते हैं, ठीक है। अगर हम न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो न्यूक्लियोटाइड जो हमारे न्यूक्लिक एसिड होते हैं, न्यूक्लिक अम्ल जो होता है आपका न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड जो मोनो मोनोमरिक इकाइयों से मिलकर जो एक लंबी श्रृंखला बनाता है, क्या बनाता है, मोनोमरिक इकाइयों से मिलकर एक लंबी श्रृंखला बनाता है, ठीक है। तो इसी श्रृंखला को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। ये श्रृंखला आपकी क्या कहलाती है, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है, या बहुलक। तो इसमें क्या होता है, इसके बाद अगर हम बात करें न्यूक्लियोटाइड की, तो ये टर्म आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड। तो जो हमारा न्यूक्लियोसाइड होता है वो क्या होता है आपका नाइट्रोजनस बेस। न्यूक्लियोसाइड में क्या होता है आपका नाइट्रोजनस बेस प्लस आपका क्या होगा, शुगर, ठीक है। और न्यूक्लियोटाइड की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा आपका, इसमें होगा आपका न्यूक्लियोसाइड प्लस न्यूक्लियोसाइड के साथ इसमें क्या होगा आपका फास्फेट होगा, क्या होगा, फास्फेट, ठीक है, या फास्फोरिक एसिड, ठीक है, phosphoric acid H three P O four इसमें लगा रहा होगा, ठीक है। तो न्यूक्लियोटाइड क्या होता है आपका, न्यूक्लियोसाइड प्लस आपका फास्फोरिक फास्फेट होता है, और न्यूक्लियोसाइड में क्या होगा, नाइट्रोजनस बेस और क्या होगा आपका शुगर, ठीक है, पेंटोज शुगर।
पेंटोज शुगर, ठीक है, राइबोज कुछ भी हो सकता है। नाइट्रोजनस बेस की अगर हम बात करें तो ये क्या होते हैं आपके दो तरह के होते हैं, ठीक है, प्यूरिन और पिरिमिडीन। प्यूरिन और पिरिमिडीन, इनके दो दो भाग और होते हैं। प्यूरिन का आपका क्या होता है, एडेनिन और ग्वानिन। पिरिमिडीन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है आपका थायमिन और साइटोसिन, ठीक है, थायमिन और साइटोसिन। तो ये आपको टर्म याद रखना है कि न्यूक्लियोटाइड क्या होता है और न्यूक्लियोसाइड क्या होता है, ठीक है। Nucleoside nitrogenous base plus sugar, और न्यूक्लियोटाइड में आपका क्या हो जाता है, न्यूक्लियोसाइड प्लस फास्फेट, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं न्यूक्लियोटाइड आपके क्या होते हैं। तो इनने बताया है कि जो आपके न्यूक्लियोटाइड होते हैं, ठीक है, क्या न्यूक्लियोटाइड, सॉरी न्यूक्लियोसाइड, ये हाँ ठीक है, तो न्यूक्लियोसाइड फास्फेट को न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। किसको, न्यूक्लियोसाइड होगा, उसमें आपका क्या होगा, फास्फेट, ठीक है। न्यूक्लियोसाइड और फास्फेट दोनों जब मिले रहेंगे तो उसको क्या कहते हैं, न्यूक्लियोटाइड कहते हैं, ठीक है। कह रहा हूँ उदासीन माध्यम में जल अपघटन पर न्यूक्लियोसाइड एवं फास्फोरिक अम्ल देते हैं। इनका जब उदासीन माध्यम में जल अपघटन कराया जाता है तो क्या मिलता है आपको, दोबारा से वही मिल जाता है, न्यूक्लियोसाइड मिलेगा और क्या मिलेगा, फास्फोरिक अम्ल मिलेगा। ये आपका क्या है, न्यूक्लियोटाइड, जो कि किससे मिलकर बना होता है, न्यूक्लियोसाइड प्लस फास्फोरिक अम्ल या फास्फेट समूह से, ठीक है। इसका जल अपघटन करा दिया, न्यूक्लियोटाइड का क्या बन गया, न्यूक्लियोसाइड और फास्फोरिक अम्ल मिल गया आपको, ठीक है। कह रहा है उसमें उपस्थित पेंटोज शर्करा, ठीक है, पेंटोज शर्करा जिसमें आपके कार्बन कितने होंगे, पांच, राइबोज या डीऑक्सीराइबोज, राइबोज हो सकता है या क्या होगा आपका डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। आगे आएगा डीऑक्सीराइबोज क्या होता है, राइबोज क्या होता है, कि प्रकृति के आधार पर किसी की राइबोज और डीऑक्सीराइबोज जो पेंटोज शर्करा होती है उसकी प्रकृति के आधार पर न्यूक्लियोटाइड दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, राइबो न्यूक्लियोटाइड एवं डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। राइबो न्यूक्लियोटाइड और डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड उच्च अणुभार वाले बहुलक होते हैं जिन्हें पॉलीन्यूक्लियोटाइड कहते हैं, ठीक है। उच्च अणुभार वाले आपके क्या होते हैं, बहुलक होते हैं, उन्हें पॉलीन्यूक्लियोटाइड कहते हैं। कह रहा है पॉलीन्यूक्लियोटाइड में, ठीक है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड को न्यूक्लिक अम्ल भी कहते हैं, इन्हीं को क्या कहते हैं हम, न्यूक्लिक एसिड भी कहते हैं, ठीक है। कह रहा है जब न्यूक्लियोटाइड का नियंत्रित अवस्था में जल अपघटन कराया जाता है, ठीक है, तो उत्पादों में राइबोज मोनोफॉस्फेट भी बनता है। क्या बनेगा, राइबोज मोनोफॉस्फेट का भी यहाँ पर फॉर्मेशन हो जाएगा, जिससे यह प्रकट होता है कि फास्फेट समूह प्यूरीन या पिरिमिडीन क्षारक से न जुड़कर, ये किससे होगा, ना प्यूरीन से जुड़ा होगा आपका, ना ही पिरिमिडीन से जुड़ा होगा, इसके अलावा किससे जुड़ा होगा, राइबोज से जुड़ा रहता है। किससे जुड़ा रहता है आपका, राइबोज से जुड़ा रहता है, ठीक है, जो कि आपकी एक शर्करा होती है। तो ये आपका दे रखा है यहाँ पर थोड़ा सा।
न्यूक्लियोसाइड क्या है, न्यूक्लियोसाइड थ्री फास्फेट। तो इसकी अगर हम बात करें, ये आपका क्या है, एक बेस है, क्या है, बेस, ठीक है, नाइट्रोजनस, नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, जो कि आपका क्या हो सकता है, एडेनिन हो सकता है, ग्वानिन हो सकता है, थायमिन हो सकता है और साइटोसिन हो सकता है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, इनमें से कुछ भी हो सकता है। और इसकी अगर हम बात करें, ये ग्रुप आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है आपका, इतना वाला, ये आपका है राइबोज, ठीक है, राइबोज या पेंटोज शुगर, ठीक है, क्या है, राइबोज या पेंटोज शुगर। और ये जो आपको ग्रुप दिखाई दे रहा है, ये क्या है आप, ये वाला, ये आपका है फास्फेट ग्रुप, फास्फेट ग्रुप, ठीक है। तो इसमें आपको सभी चीज़ें नज़र आ रही हैं। एक क्या लगा हुआ है आपको, नाइट्रोजनस बेस लगा हुआ है, फास्फेट ग्रुप लगा हुआ है और क्या है आपका, शर्करा भी है। तो ये क्या हो जाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड, क्या है, न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड, जिसमें आपका तीनों चीज़ें पाए जाते हैं। इसकी अगर हम बात करें तो इसको कह रहा है आपका एडिनोसिन पेंटाफॉस्फेट या फाइव फास्फेट। तो ये आपका जो दे रखा है ऊपर यहाँ पर, ये लगा हुआ है आपका एडेनिन, क्या लगा हुआ है, एडिनिन, ठीक है, क्या लगा हुआ है, एडिनिन, इसलिए इसको क्या कह दिया, एडिनोसिन, ठीक है। और बाकी आपका ये इतना आपको दिखाई दे रहा है जो कि आपका क्या है, शुगर है, शुगर। और ये आपका क्या लगा हुआ है, फास्फेट समूह, ठीक है, फास्फेट ग्रुप। तो ये क्या हो जाएगा आपका एडिनोसिन पेंटाफॉस्फेट, ठीक है। तो ये दोनों आपके क्या हैं, ये दोनों आपके न्यूक्लियोटाइड हैं, ठीक है। एक एडिनोसिन है और क्या है, न्यूक्लियोसाइड थ्री फास्फेट। नेक्स्ट, ये इसके आगे देखो, ये आपका दे रखा है ग्वानिडिलिक एसिड, ग्वानिडिलिक एसिड। इसमें क्या होगा, इसमें जो आपका नाइट्रोजन बेस होगा, नाइट्रोजनस बेस होगा, वो कैसा होगा, ग्वानिन वाला होगा। कैसा होगा, ग्वानिन वाला होगा, ठीक है। और इधर आपका जो फास्फेट ग्रुप लगा हुआ है और बीच में आपका जो इधर दिखाई दे रहा है, ये आपका क्या है, शुगर है। क्या है, शुगर, ठीक। तो इसमें तीनों चीज़ें आपको दिखाई दे रही हैं। क्या है, फास्फेट ग्रुप लगा हुआ है, एक आपका नाइट्रोजनस बेस लगा हुआ है जिसका नाम क्या है, ग्वानिन लगा हुआ है, और यह क्या है आपका बेस, पेंटोज शर्करा है, ठीक है। तो इसमें क्या है, one carbon, two carbon, three carbon, four carbon और आपका एक ये है फाइव, यानी कि पांच कार्बनों की रिंग है ये, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ग्वानिडिलिक एसिड, ग्वानिडिलिक एसिड, ठीक है, क्योंकि इसमें जो बेस लगा हुआ है वो कैसा है आपका, ग्वानिन है, ठीक है, ग्वानिन बेस लगा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, ग्वानिडिलिक एसिड। नेक्स्ट अगर हम बात करें डी ऑक्सी, क्या है? Deoxy thymidylic acid, deoxy thymidylic acid, क्योंकि इसमें जो आपका नाइट्रोजनस बेस होगा वो क्या होगा? थाइमीन है, ठीक है। ये आपका नाइट्रोजनस बेस है जो कि क्या है? थाइमीन है। और उसके बाद ये क्या है आपका एक फास्फेट ग्रुप लगा हुआ, क्या लगा हुआ है? फास्फेट ग्रुप। और ये जो आपको ग्रुप दिखाई दे रहा है ये क्या है आपका? शुगर है, क्या है? शुगर, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? डीऑक्सीथाइमिडिलिक एसिड। अब देखो डीऑक्सी है, क्या है? डीऑक्सी। इसका यहाँ पर जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होता है, OH ग्रुप होता है, वहां से ऑक्सीजन बाहर निकल गया, ठीक है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन रिमूव हो गया, तो इस, इसका क्या हो गया? डीऑक्सीजनेशन हो गया, ठीक है। तो इसलिए इसको कहते हैं डीऑक्सी थाइमिडिलिक एसिड, ठीक है। प्रयोगों के आधार पर यह निष्कर्ष निकाला गया कि राइबो न्यूक्लियोटाइडों में राइबो न्यूक्लियोटाइडों में फास्फेट समूह पेंटोज शर्करा के दूसरे कार्बन पे, तीसरे कार्बन पे व पांचवें स्थान पर जुड़ सकता है। कौन कौन से पे जुड़ सकता है? एक तो आपका यहाँ पर जुड़, दूसरे कार्बन पर जुड़ सकता है और तीसरे कार्बन पर जुड़ सकता है, और कहाँ आपका ये पांचवा कार्बन है, ठीक है। इन तीनों जगहों पे आपका जुड़ सकता है। कौन सा? फास्फेट ग्रुप, इन जगह पे H three P O four ये, ठीक है, दूसरे कार्बन पे, तीसरे कार्बन पे और पांचवें कार्बन पे जुड़ सकता है। तथा डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक न्यूक्लियोटाइडों में तीन या पांच स्थिति पर जुड़ा हो सकता है। जो आपका डीऑक्सीराइबो होगा उसमें कहाँ मिलेगा आपको? तीसरे कार्बन पे और पांचवें कार्बन, ठीक है, इसमें दो कार्बन पर नहीं जुड़ेगा, जैसा कि उपर्युक्त चित्रों में दर्शाया गया है। ये क्या है आपका डीऑक्सी थाइमिडिलिक एसिड है, तो इसमें फिफ्थ वाले कार्बन पे जुड़ा हुआ है, ठीक है। ऊपर क्या हो सकता है, वो तीन पे भी जुड़ सकता है, दो पे भी और पांच पे भी जुड़ सकता है, ठीक है। इसके बाद व्यवस्था, न्यूक्लियोटाइडों की व्यवस्था की अगर हम बात करें तो कह रहे हैं न्यूक्लियोट अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल में न्यूक्लियोटाइडों की व्यवस्था, ठीक है, arrangement of nucleotides in nucleic acid. कह रहा है न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड न्यूक्लिक अम्लों की आधारभूत इकाई है। जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो लगभग किनसे मिलकर बने होते हैं? न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड से ही मिलकर बने होते हैं। कह रहा प्रयोगों के आधार पर यह ज्ञात हुआ कि न्यूक्लिक अम्ल पॉलीन्यूक्लियोटाइड होते हैं। जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो कैसे होते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड, मतलब न्यूक्लियोटाइड के बहुत सारे अणु उसमें मिले होते हैं या एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं, ठीक है, जिनमें न्यूक्लियो न्यूक्लियोटाइड इकाइयां आपस में पेंटोज फास्फेट बंध के द्वारा जुड़ी रहती हैं। कौन सा बंध बनता है इनमें? पेंटोज फास्फेट बंध बनता है। कह रहा है इस आधार पर न्यूक्लिक अम्ल की निम्न संरचना दी गई है, जो कि कुछ इस तरह से। इसमें देखो कौन सा पेंटोज फास्फेट है और कौन सा आपका फास्फोएस्टर बॉन्ड है, ठीक है। तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका क्या लिखा हुआ है? नाइट्रोजनस बेस है। क्या है? नाइट्रोजनस बेस, जो कि आपका क्या हो सकता है? एडेनिन हो सकता है आपका, ठीक है, और ग्वानिन हो सकता है आपका, थाइमिन हो सकता है, और क्या हो सकता है आपका? साइटोसिन हो सकता है। इनमें से कोई भी एक हो सकता है। ये क्या है आपका? पेंटोज, जिसे हम कहते हैं शुगर। क्या कहते हैं? शुगर। और ये क्या है आपका? एक फास्फेट ग्रुप है। क्या है? फास्फेट ग्रुप है, ठीक है। इसी तरह से जो फास्फेट ग्रुप का ऑक्सीजन है, ठीक है, फास्फेट ग्रुप का ऑक्सीजन है वो पेंटोज से जुड़ा होगा। किससे जुड़ा होगा? पेंटोज से जुड़ा होगा, ठीक है। उसी पेंटोज से एक आपका बेस लगा होगा, कोई नाइट्रोजनस बेस लगा होगा। अब देखो उसके बाद अगला जो आपका पेंटोज है उससे दूसरे वाले हाइड्रोजन से फिर दूसरा आपका फास्फेट ग्रुप लगा होगा, ठीक है। क्या लगा होगा? फास्फेट। इसी तरह से इनकी बहुत सारी लंबी चेन बनती चली जाती है। तो इतना जो आपको दिखाई दे रहा है इतना भाग, ये आपका क्या होगा? एक न्यूक्लियोटाइड होगा। कितना होगा? एक न्यूक्लियोटाइड होगा, ठीक है। जिसमें ये जो आपका बॉन्ड बनता है, ठीक है, बेस और ऑक्सीजन के बीच में, ठीक है, पेंटोज शुगर और ऑक्सीजन के बीच में जो आपका बॉन्ड बनता है उसे क्या कहते हैं? फास्फोएस्टर बॉन्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? फास्फोएस्टर बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। तो ये एक इकाई है आपकी किसकी? न्यूक्लियोटाइड की एक इकाई है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। इसके अगर हम आगे बढ़ें, कह रहा न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल को एंजाइमी जल अपघटन से सिद्ध होता है। न्यूक्लिक अम्ल के एंजाइमी जल अपघटन से सिद्ध होता है क्या कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड में जो बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड होते हैं उनमें से तीन कॉमा पाँच डाई एस्टर बंधन होता है। कितना होता है? थ्री कॉमा फाइव डाई एस्टर बंध होता है, ठीक है। जिनमें फास्फेट अवशेष शर्करा, जिनमें क्या होता है? फास्फेट अवशेष एक शर्करा अवशेष के तीसरे कार्बन के साथ तथा दूसरी ओर शर्करा अवशेष के पांचवें कार्बन के साथ जुड़ा रहता है, जैसा कि निम्न चित्र में दिखाया गया है, ठीक है। क्या है? फास्फेट अवशेष किसके साथ में लगा रहा होगा? कार्बन शर्करा के कार्बन तीसरे के साथ में, और दूसरा शर्करा अवशेष कार्बन पाँच के साथ जुड़ा होगा, जो कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। ये आपका कार्बन है, ठीक है, ये आपका कार्बन है, इससे क्या लगा हुआ है? बेस लगा हुआ है, ठीक है, बेस वन। कार्बन नंबर कौन सा आपका? तीसरा है। तीसरे कार्बन से क्या लगा हुआ है आपका? फास्फेट। और इधर दूसरे दूसरे की अगर हम बात करें, दूसरे अणु की बात करें तो उसमें क्या लगा हुआ है? बेस टू लगा हुआ है, ये कार्बन लगा हुआ है, ठीक है। तो इसके पांचवें कार्बन से फास्फेट लगा है, इसके तीसरे कार्बन से फास्फेट लगा है, ठीक है, किसके? शुगर के, ठीक है। ऐसे ही इसके पांचवें कार्बन से लगा हुआ है, इसके तीसरे कार्बन से फास्फेट ग्रुप लगा हुआ है। इसी तरह से इसके तीसरे कार्बन से और इसके पांचवें कार्बन से फास्फेट ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, इसके शुगर के, ठीक है, पहले शुगर के तीसरे और दूसरे शुगर के पांचवें कार्बन से आपका फास्फेट ग्रुप इसमें लगा हुआ है, ठीक है। इन दोनों, इस प्रकार कह रहा है इन दोनों प्रकार के न्यूक्लियोटाइडों के संगत दो प्रकार के पॉलीन्यूक्लियोटाइड, क्या है? दो प्रकार के पॉलीन्यूक्लियोटाइड होते हैं, जिसे हम कहते हैं राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए, दूसरा होता है आपका डी ऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी कि डीएनए, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो ये दो प्रकार के आपके राइबोन्यूक्लिक एसिड होते हैं, न्यूक्लिक न्यूक्लियोटाइड होते हैं, ठीक है।
तो इसकी अगर हम बात करें तो इसमें स्ट्रक्चर थोड़ा आपको बड़ा दे रखा है, ये आपको आई होप कि दिखाई देता होगा। बस यहाँ पर देखो, ये जो आपका दिखाई दे रहा है, ओ सो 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 सॉरी, ये जो आपका लिखा हुआ है क्या हो गया भाई, ये प्यूरिन और पिरिमिडीन। तो प्यूरिन क्या होता है आपका, एडेनिन, एडेनिन और ग्वानिन। पिरिमिडीन क्या होता है आपका, थायमीन और साइटोसिन, ठीक है। क्या होता है आपका, थायमीन और साइटोसिन। तो यहाँ पर इतना जो आपको स्केलेटन दे रखा है, ठीक है, ये केवल आपको एक ढांचा प्रकार का बना के दिखा दिया है, जहाँ बी वन क्या होगा, बी टू क्या होगा और बी थ्री क्या होगा। आपके ये सभी क्या होंगे, आपके नाइट्रोजनस बेस होंगे। क्या होंगे, नाइट्रोजनस बेस होंगे, ठीक है। जो आपका एडेनिन हो सकता है, ग्वानिन हो सकता है, थायमीन हो सकता है और साइटोसिन हो सकता है, ठीक है, कोई भी एक हो सकता है। बाकी ये जो ग्रुप आपका लगा है और यहाँ पर जो ग्रुप आपका लगा है और एक ग्रुप जो यहाँ पर आपका लगा है, ठीक है, और एक यहाँ पर जो आपका लगा है, ये सभी क्या है आपके फास्फेट ग्रुप है। क्या है, फास्फेट, ठीक है, फास्फेट एच थ्री और पी ओ फोर वाले लगे हुए हैं, ठीक। तो ये केवल आपको दिखा दिया है, उसके बाद इनकी स्ट्रक्चर यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, ठीक। पहले अगर हम बात करें, इतना जो आपका ग्रुप लगा हुआ है, ये क्या है आपका न्यूक्लियोटाइड है, एक न्यूक्लियोटाइड है। यहाँ से अगर हम बात करें यहाँ से यहाँ तक की, ठीक है, ये आपका कोई एक न्यूक्लियोटाइड है। ये क्या है आपका पेंटोज शर्करा, ठीक है, ये आपका क्या है पेंटोज शर्करा है, यहाँ तक ये आपका पेंटोज शर्करा है, जिससे एक आपका फास्फेट समूह लगा हुआ है और दूसरा क्या लगा हुआ है आपका प्यूरिन हो सकता है या पिरिमिडीन, कोई भी बेस आपका एक यहाँ पर हो सकता है, ठीक है। जिस बंध से आपका प्यूरिन या पिरिमिडीन का कोई एक बेस क्षारक नाइट्रोजन क्षारक जोड़ा रहता है उसे क्या कहते हैं, बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। क्या कहते हैं, बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज, ठीक है। कब, जब आपके शुगर यानी कि राइबोज के पहले कार्बन से कोई भी आपका एक नाइट्रोजन बेस लगा रहा होता है तो उस बॉन्ड को क्या कहते हैं, बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज कहते हैं, ठीक है। और ये आपका क्या है, एक न्यूक्लियोसाइड है। क्या है, न्यूक्लियोसाइड है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जो आपका बी टू है, बी टू में क्या है आपका, यहाँ पर देखो कौन सा लगा हुआ है आपका, साइटोसिन लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, साइटोसिन, जो कि क्या है, पिरिमिडीन बेस है। कैसा है, पिरिमिडीन बेस है, यहाँ से लगा हुआ है कार्बन से, ठीक, बी वन ये वाला, ठीक है, फर्स्ट वाला। तो इसके बाद ये भी आपका क्या हो जाएगा, एक न्यूक्लियोटाइड हो जाएगा। और यहाँ पर अगर हम बात करें, ये आपका कौन सा है, अगला।
मॉलिक्यूल है जिसमें आपका एक नाइट्रोजन बेस लगा हुआ है, जो कौन सा होगा आपका प्यूरिन बेस होगा। क्या होगा? प्यूरिन बेस होगा। इसी तरह से ये एक दूसरे से इंटरकनेक्ट रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो बॉन्ड बनता है इसे क्या कहते हैं? बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। तो ये बहुत सारे आपस में मिले रहते हैं, ठीक है, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड आपस में मिले रहते हैं। अच्छा, ये इसके नीचे लिखा न्यूक्लिक अम्ल की संरचना का प्रदर्शन, ठीक है। आरएनए आर बराबर क्या होगा आपका ओ एच, आरएनए में आर बराबर क्या होगा ओ एच, डीएनए में आर बराबर क्या होगा एच, ठीक है। डीएनए में आर बराबर क्या होगा एच, इसको कहते हैं डीऑक्सीराइबोज, डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। शुगर तो होगी लेकिन कैसी होगी? डीऑक्सीराइबोज, क्योंकि यहाँ जो आर के साथ में ओ एच होना चाहिए ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन निकल जाता है, तो इसका क्या हो जाता है डीऑक्सीजनेशन हो जाता है, ठीक है। B two B three and B B two B three B two B three और बी वन, ये सभी क्या है आपके different purine and pyrimidine base हैं, ठीक है। सब डिफरेंट प्यूरिन और पिरिमिडीन आपके बेस हैं, बी वन बी टू और बी थ्री। कह रहा है डीएनए व आरएनए, क्या डीएनए व आरएनए, ठीक है, दोनों में प्यूरिन व पिरिमिडीन वर्ग के दो दो क्षारक होते हैं। किस किस में? आरएनए व डीएनए में, डीएनए आरएनए आरएनए दोनों में प्यूरिन व पिरिमिडीन वर्ग के दो दो क्षारक होते हैं, दो दो क्षारक। क्या होता है आपका? एडेनिन होगा, ग्वानिन होगा, थायमिन होगा, आपका साइटोसिन होगा, ठीक है। दो एक में होते हैं और दो एक में होते हैं। कह रहा है दोनों के एडिनोन एडेनिन ग्वानिन ये क्या है? प्यूरिन वर्ग। प्यूरिन में आपका क्या होगा? एडेनिन होगा और आपका क्या होगा? ग्वानिन होगा, तथा साइटोसिन पिरिमिडीन वर्ग में होता है। जो आपका साइटोसिन होता है वो किसमें होता है? पिरिमिडीन, पिरिमिडीन में, ठीक है। पिरिमिडीन में क्या होता है आपका? साइटोसिन होता है, ठीक है। किंतु ये दोनों चतुर्थ क्षारक की उपस्थिति के कारण भिन्नता रखते हैं। किसके कारण? चतुर्थ, जो आपका चौथा क्षारक होता है साइटोसिन, उसके कारण इनमें भिन्नता होती है। डीएनए में पिरिमिडीन वर्ग का क्षारक थायमिन क्या होता है? थायमिन भी होता है, जबकि आरएनए में थायमिन के स्थान पर क्या होता है? यूरेसिल होता है। आरएनए में क्या होगा आपका? थायमिन के स्थान पर क्या होगा? यूरेसिल होगा, ठीक है, यूरेसिल होगा। तो ये कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के हो जाते हैं। न्यूक्लिक अम्ल डीएनए व आरएनए में केवल चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड होते हैं। कौन कौन से? एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन और साइटोसिन, ये चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। चार प्रकार के न्यूक्लियोटाइड विभिन्न क्रम में जुड़कर हजारों प्रकार के न्यूक्लिक अम्ल बनाते हैं। ये चारों एक क्रम में जुड़े रहते हैं और ये क्या करते हैं? बहुत सारे आपके न्यूक्लिक अम्ल बनाते हैं, जो कि डीएनए और आरएनए हो सकता है, ठीक है। कह रहे हैं जिनका रासायनिक प्रतिरूप एक दूसरे से भिन्न होता है, जिनका रासायनिक प्रतिरूप कैसा होगा? एक दूसरे से भिन्न होगा, दोनों एक दूसरे से अलग अलग होंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। बा में आपसे क्या पूछ रहा है?
वहां में क्या ना न्यूक्लियोसाइड, तो न्यूक्लियोसाइड क्या थे हमारे, न्यूक्लियोसाइड क्या थे, ध्यान करो अभी न्यूक्लियोसाइड में क्या क्या लिखवाया था, क्या क्या मिलकर न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन हो रहा था, तो वहां पर आपका क्या क्या था न्यूक्लियोसाइड में, तो जो जरा ध्यान करो, एक तो था आपका नाइट्रोजनस बेस था, क्या था, नाइट्रोजनस बेस प्लस दूसरा क्या था आपका शुगर था, क्या था, शुगर। तो जो आपका न्यूक्लियोसाइड होता है वो किस किस से मिलकर बना होता है, नाइट्रोजनस बेस और शुगर से मिलकर बना होता है, ठीक है। तो कह रहे हैं न्यूक्लियोसाइड पेंटोज शर्करा राइबोज या डीऑक्सीराइबोज, और क्या होगा आपका प्यूरिन या पिरिमिडिन से के संघनन उत्पाद होते हैं। किस किस के, एक तो आपका शर्करा होगा, चाहे वो राइबोज हो या डीऑक्सीराइबोज हो, और क्या होगा क्षारक, वो प्यूरिन हो सकता है या पिरिमिडिन हो सकता है, के संघनन उत्पाद हैं, इन दोनों से ही मिलके बनते हैं। कहना जो कि न्यूक्लियोटाइड के जल अपघटन से प्राप्त होते हैं। किससे प्राप्त होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के। न्यूक्लियोटाइड का अगर आप जल अपघटन कर दोगे तो आपको क्या मिलेगा, न्यूक्लियोसाइड मिलेगा, जिसमें आपका क्या क्या रहता है, नाइट्रोजनस बेस रहता है और क्या रहता है आपका शुगर रहता है, ठीक है। वो शुगर आपका राइबोज हो सकता है और डीऑक्सीराइबोज की फॉर्म में भी मिल सकता है। ये दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से, राइबो न्यूक्लियोसाइड और डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोसाइड, ठीक है। जो आपका डीऑक्सी होता है उसमें OH की जगह पे क्या, क्या पाया जाता है, केवल H पाया जाता है, ठीक है। टू डीऑक्सीराइबोज युक्त न्यूक्लियोसाइड दो घटकों जैसे पेंटोज शर्करा और पिरिमिडीन एवं प्यूरिन क्षारकों से मिलकर बने होते हैं, जिन्हें जल अपघटन पर उत्पन्न करते हैं, ठीक है, जिनका जिनको जल अपघटन करने से हमें वो प्राप्त हो जाते हैं, ठीक है। अगला है आपका शुगर। तो शुगर किस तरह से इनमें प्रेजेंट रहता है, ठीक है। शुगर कह रहा न्यूक्लिक अम्लों में के जल अपघटन से केवल दो पेंटोज शर्कराएं, कौन कौन सी, दो पेंटोज शर्कराएं विमुक्त होती हैं, ठीक है। कौन कौन सी ये शर्कराएं, राइबोज तथा टू डीऑक्सीराइबोज। इन शर्कराओं को निम्न संरचनाओं के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ये दो शर्कराएं आपकी राइबोज और टू डीऑक्सीराइबोज, ये दूसरे कार्बन पे क्या होगा, इसका डीऑक्सीजनेशन हो जाएगा, ठीक है। इसलिए कहते हैं इसको टू डीऑक्सीराइबोज, क्या कहते हैं, टू डीऑक्सीराइबोज, ठीक है। तो ये यहाँ पर दे रखा है आपको राइबोज और टू डीऑक्सीराइबोज। इसकी बात करें तो क्या है, ये राइबोज है, क्या है, राइबोज, ठीक है। पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा और ये पांचवा कार्बन, ठीक है। इसलिए इसको कहते हैं पेंटोज शुगर। क्या कहते हैं, पेंटोज कहते हैं, क्योंकि इसमें पांच कार्बन होते हैं। और इसका पहला और चौथे कार्बन के बीच में एक ऑक्सीजन का रिंग फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। किसका, ऑक्सीजन का रिंग फॉर्मेशन हो जाता है। ये आपका नॉर्मल राइबोज है, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो टू डीऑक्सी राइबोज, जिसको कहते हैं फ्यूरेनोन फ्यूरेनोज कहते हैं, ठीक है, टू डीऑक्सी राइबोज।
या टू डीऑ टू डीऑक्सी राइबोफ्यूरिनोज। तो इसमें पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन और पांचवा। तो पहले और चौथे कार्बन के बीच में तो एक ऑक्सीजन रिंग आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन अगर हम बात करें दूसरे कार्बन की तो इसमें दूसरे कार्बन पे क्या लगा हुआ है आपका OH ग्रुप लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पर दूसरे कार्बन पे देखोगे जो आपको ऑक्सीजन नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसलिए इसको कहते हैं डीऑक्सी राइबोफ्यूरिनोज या डी टू डीऑक्सी राइबो शर्करा कहते हैं, ठीक है। यह देखा गया है कि न्यूक्लियोटाइड अम्लों तथा इनके निम्नीकरण उत्पादों जैसे क्या होगा न्यूक्लियोटाइड एवं न्यूक्लियोसाइड में पेंटोज शर्करा फ्यूरेनोज के रूप में विद्यमान रहती है। किसके रूप में? फ्यूरेनोज के रूप में विद्यमान रहती है, ठीक है। ये दोनों में क्या होगी? फ्यूरेनोज होगी पेंटोज शर्करा। किंतु क्या कर दिया, इसका जल अपघटन पर जब मुक्त शर्कराएं उत्पन्न होती हैं तब ये पायरेनोज रूप में परिवर्तित हो जाती। इन्हीं की रिंग फॉर्म, इन्हीं की रिंग फॉर्म की अगर हम बात करें तो उसको क्या कहते हैं? पायरेनोज कहते हैं, ठीक है। इनकी अगर हम रिंग की फॉर्म की बात करें तो इसी को हम क्या कहते हैं? पायरेनोज शर्करा कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपके हो जाते हैं पायरेनोज हो जाते हैं, ठीक है, सी एच टू और ओ एच, तो ये क्या हो जाएगा आपका पायरेनोज हो जाता है, ठीक है। कुछ इस तरह की रिंग रिंग फॉर्म में ये प्रेजेंट होती है तो उसी को कहते हैं पायरेनोज, ठीक है। परिवर्तित हो जाती है। कह रहा है न्यूक्लिक अम्ल में पेंटोज शर्कराएं अपने कार्बन तीन और कार्बन पाँच हाइड्रोक्सिल समूह के द्वारा फास्फेट एस्टर श्रृंखला स्थापित करती हैं। कौन कौन से कार्बन? तीसरा और पांचवा कार्बन के साथ, ठीक है। तीसरा और पांचवें कार्बन पे जो हाइड्रोक्सिल समूह लगा होता है उसके साथ उसके साथ क्या करती है? फास्फेट एस्टर श्रृंखला स्थापित करती है। कार्बन पहला जो फर्स्ट कार्बन होता है आपका, उस पर बीटा ग्लाइकोसिडिक बंध बनता है। क्या बनता है? बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। ये क्या होता है? बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। उसी कार्बन से आपका क्या लगा होगा? कोई भी नाइट्रोजनस बेस लगा होगा, ठीक है। तो इसी बॉन्ड को हम क्या कहते हैं? बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड कहते हैं, ठीक है। पहले कार्बन से कोई भी नाइट्रोजनस बेस जिस बंध द्वारा जुड़ा होगा उसी बंध को क्या कहते हैं? बीटा ग्लाइकोजनस बीटा ग्लाइकोसिडिक बंध कहते हैं। के द्वारा प्यूरिन क्षारक के नाइट्रोजन नौ पर, ठीक है, प्यूरिन क्षारक का नाइट्रोजन कौन सा होगा? नौ, ठीक है। और पिरिमिडीन क्षारक के नाइट्रोजन वन पर जुड़ी रहती है। प्यूरिन का नाइट्रोजन कौन सा होगा? प्यूरिन का नाइट्रोजन होगा आपका नौ, और पिरिमिडीन का नाइट्रोजन कौन सा होगा आपका? इसका नाइट्रोजन होगा पहला वाला, ठीक है। अभी ये आपको नाइट्रोजन नौ और नाइट्रोजन पहला, अभी ये आपको समझ में आएगा, ठीक है। क्षारक की अगर हम बात करें तो कह रहा है न्यूक्लियोसाइडों के जल अपघटन पर दो प्रकार के क्षारक, कौन कौन से? दो प्रकार के क्षारक, प्यूरिन प्यूरिन व्युत्पन्न और पिरिमिडीन व्युत्पन्न प्राप्त होते हैं। कब? जब हम न्यूक्लियोसाइडों का जल अपघटन करते हैं तो आपको दो प्रकार के क्षारक मिलते हैं, प्यूरिन और पिरिमिडीन, ठीक है।
कह रहा है इससे मुख्य प्यूरिन क्षारक एडेनिन तथा ग्वानिन है। कौन कौन से हैं? प्यूरिन, एडेनिन तथा ग्वानिन है। और पिरिमिडिन की अगर हम बात करें तो क्या होता है? यूरेसिल थाइम, था, यूरेसिल थाइमिन और इसी में क्या होता है आपका साइटोसिन होता है। क्या होता है? साइटोसिन होता है। कह रहा है फाइव मेथिल साइटोसिन तथा फाइव हाइड्रोक्सी मेथिल साइटोसिन भी न्यूक्लिक अम्लों के न्यूक्लिक अम्लों पर पाए जाते हैं, ठीक है। कौन कौन से? फाइव मेथिल साइटोसिन तथा फाइव हाइड्रोक्सी मेथिल साइटोसिन भी न्यूक्लिक अम्लों पर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। कह रहा है उपर्युक्त पांच क्षारक, अब कितने हो गए आपके? पांच क्षारक हो गए। उपर्युक्त पांच क्षारक कौन कौन से? एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन, साइटोसिन और एक क्या था आपका? यूरेसिल था, ठीक है। कौन सा था? यूरेसिल था। कह रहा है एडेनिन, ग्वानिन, यूरेसिल, थायमिन और साइटोसिन में, इसमें साइटोसिन में तीन क्षारक एडेनिन, ग्वानिन और साइटोसिन आरएनए डीएनए दोनों में पाए जाते हैं। इनमें से तीन क्षारक, ठीक है, तीन क्षारक कौन कौन से होंगे आपके? एडेनिन, ग्वानिन और साइटोसिन। ए, जी और सी, ये तीनों आपके किसमें पाए जाते हैं? आरएनए और डीएनए। आरएनए और डीएनए में आपको एडेनिन, ग्वानिन और साइटोसिन तीनों देखने को मिल जाएंगे। कह रहा है जबकि यूरेसिल केवल आरएनए तथा थायमिन केवल डीएनए में पाया जाता है। यूरेसिल किसमें पाया जाएगा? यूरेसिल आपका किसमें पाया जाएगा? केवल आरएनए में, ठीक है। और आपका थायमिन किसमें पाया जाएगा? डीएनए में, ठीक है। तो ये आपको टर्म याद रखना है कि यूरेसिल किसमें पाया जाता है? आरएनए में, और थायमिन किसमें पाया जाता है आपका? डीएनए में। बाकी जो तीन बचे हुए हैं आपके एडेनिन, ग्वानिन और साइटोसिन, ये किसमें पाए जाते हैं? आरएनए और डीएनए में, दोनों में पाए जाते हैं, ठीक है। क्योंकि न्यूक्लियोसाइड क्षारक तथा शर्करा के संघनन उत्पाद हैं। न्यूक्लियोसाइड क्या है? न्यूक्लियोसाइड क्या है? क्षारक और शर्करा, इन दोनों के संघनन उत्पाद है, मतलब इन दोनों को मिलाने से ही आपका बनता है। ये क्या होगा आपका? क्षारक होगा, दूसरा क्या होगा? शर्करा होगा, दूसरा क्या होगा? नाइट्रोजन क्षारक होगा। ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? न्यूक्लियोसाइड बनाते हैं, ठीक है। जैसे अभी पहले हमने देखा था। कह रहा है जैसे एडिनोसिन, राइबोज और एडिन, राइबोज और एनिडीन से मिलकर क्या बनेगा आपका? एडिनोसिन। ग्वानोसिन, ग्वानोसिन राइबोज और ग्वानिन से मिलकर बनेगा। साइटोडीन, साइटो साइटिडीन, तो इससे ये किससे मिलकर बनेगा? राइबोज और साइटोसिन से मिलकर बनेगा आपका साइटोडीन। और यूरि, यूरिडीन, यूरिडीन राइबोज और यूरेसिल से मिलकर बनेगा। डीऑक्सी एडिनोसिन, ये टू डीऑक्सी राइबोज और एडेनिन से मिलकर बनेगा, ठीक है। तो ये आपको पढ़ लेना किस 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 से मिलकर क्या बनेगा। कह रहे हैं न्यूक्लियोसाइड में क्षार का शर्करा के साथ संयोजन, न्यूक्लियोसाइड जो होते हैं उनमें क्षार का शर्करा के साथ में संयोजन किस तरह से रहता है, ठीक है। कोई भी आपका नाइट्रोजनस बेस होगा और क्या होगा आपका शुगर, इन दोनों में किस तरह से संयोजन होता है। कारण न्यूक्लियोसाइड क्षार की क्रिया से अप्रभावित रहते हैं। न्यूक्लियोसाइड क्षार की क्रिया से क्या क्या रहते हैं? अप्रभावित। न्यूक्लियोसाइड पर क्षार की क्रिया का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन अम्ल के द्वारा जल अपघटित हो जाते हैं। किसके द्वारा? अम्ल के द्वारा जल अपघटित हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि अम्ल की उपस्थिति में इनका जल अपघटन हो जाता है, जिससे यह प्रकट होता है कि नाइट्रोजन ग्लाइकोसाइड होते हैं। कैसे होते हैं? नाइट्रोजन ग्लाइकोसाइड होते हैं, यानी कि नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसी को कहते हैं बीटा ग्लाइकोसिडिक। तो इससे क्या पता चलता है कि ये नाइट्रोजन ग्लाइकोसाइड होते हैं और ऑक्सीजन ग्लाइकोसाइड अम्ल व क्षार दोनों से जल अपघटित हो जाते हैं और क्या हो जाते हैं? नाइट्रोजन ग्लाइकोसाइड, सॉरी हाँ, ऑक्सीजन ग्लाइकोसाइड अम्ल व क्षार दोनों से जल अपघटित हो जाते हैं। यहाँ पर क्या होगा? नाइट्रोजन होगा। जो भी आपके नाइट्रोजन ग्लाइकोसाइड होते हैं वो अम्ल और क्षार दोनों से क्या हो जाते हैं? अपघटित हो जाते हैं, ठीक है। जबकि कार्बन ग्लाइकोसाइड अम्ल व क्षार दोनों में स्थायी रहते हैं। कौन कौन से? कार्बन ग्लाइकोसाइड, कार्बन ग्लाइकोसाइड अम्ल व क्षार दोनों में कैसे रहते हैं? स्थायी रहते हैं। इन पे अम्ल और क्षार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। जो आपके न्यूक्लियोसाइड होते हैं वो क्षार की क्रिया से अप्रभावित रहते हैं, ठीक है। कौन को क्या? न्यूक्लियोसाइड, वो किस किस से मिलके बने होते हैं? न्यूक्लियोसाइड आपका कोई नाइट्रोजनस बेस होगा और क्या होगा? शुगर। तो उनपे क्षार की क्रिया का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन अम्ल के द्वारा ये क्या हो जाते हैं? जल अपघटित हो जाते हैं, जिससे ये पता होता है कि एन ग्लाइकोसाइड, जिससे कि यह प्रकट होता है कि ये एन ग्लाइकोसाइड होते हैं और जो आपके ऑक्सीजन ग्लाइकोसाइड अम्ल व क्षार दोनों में जल अपघटित हो जाते हैं, ठीक है। अम्ल व क्षार दोनों में जल अपघटित हो जाते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा? आपका ऑक्सीजन ग्लाइकोसाइड होगा, ठीक है। और कार्बन ग्लाइकोसाइड अम्ल व क्षार दोनों में कैसे रहते हैं? स्थायी रहते हैं, इन पर किसी भी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ेगा, ना अम्ल का और ना ही क्षार का। कह रहा प्यूरिन क्षारक युक्त न्यूक्लियोसाइड, कैसा? प्यूरिन, प्यूरिन क्षारक युक्त, इसमें कैसे क्षारक होंगे आप? प्यूरिन टाइप का होगा। प्रयोगों द्वारा यह देखा गया है कि इन न्यूक्लियोसाइड में प्यूरिन क्षारक नाइट्रोजन 9 के द्वारा शर्करा अवशेष के कार्बन बन, शर्करा के कार्बन बन के साथ संयोजित रहता है। कौन सा? प्यूरिन का जो क्षारक होगा वो किसके साथ में, जो शर्करा होगा उसके पहले कार्बन के साथ में जुड़ा रहता है, अर्थात एडिनोसिन 9, एडिनोसिन ग्लाइकोसाइड व ग्वानिन 9 व ग्वानि, ग्वानोसिन 9 ग्वानिन ग्लाइकोसाइड होता है। क्या होता है? ग्वानोसिन 9 ग्लाइकोस ग्वानिन ग्लाइकोसाइड होता है। इसको निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है। अब आपको समझ में आएगा कि जो 9 नंबर नाइट्रोजन है आपका वो कहाँ से आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा नौ कार्बन कहाँ से, ये आपका क्या है, एडेनिन है, क्या है, एडेनिन है, जो इस तरह से आपकी इसकी संरचना दिखाई दे रही है, ठीक है। डबल बॉन्ड, ये आपका क्या है, नाइट्रोजन, और यहाँ पर क्या है आपका, यहाँ नाइट्रोजन है, ये बॉन्ड, यहाँ पर आपका नाइट्रोजन है, ये डबल बॉन्ड है, यहाँ पर आपका नाइट्रोजन है, ये डबल बॉन्ड, यहाँ पर आपका क्या है, एन एच टू। अब देखो अगर नंबरिंग करोगे तो एक दो तीन चार और क्या होगा पाँच, ठीक है, और ये छः, एक रिंग हो गई, उसके बाद सात आठ नौ, तो ये नौ नंबर पे जो नाइट्रोजन है, ठीक है, इसी को कह रहे थे नाइट्रोजन नाइन, क्या कह रहे थे, नाइट्रोजन नाइन, जो कि आपका शर्करा के पहले कार्बन से जुड़ा हुआ है। शर्करा का कौन सा कार्बन है, पहले कार्बन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। नाइट्रोजन नाइन, एडेनिन का नाइट्रोजन नाइन शर्करा के पहले कार्बन से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसी को क्या कहते हैं, बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज कहते हैं, ठीक है। तो हो जाएगा एडेनोसिन राइबोज प्लस एडिन, ये आपका पूरा क्या है, राइबोज, और ये क्या है, एडिन, दोनों मिलके क्या बनाएंगे, एडिनोसिन बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आ जाओ, ग्वानोसिन राइबोज प्लस ग्वानिन, तो ये क्या है आपका ग्वानिन, और ग्वानिन का नाइट्रोजन कौन सा है आपका, पहला, ठीक है, कौन सा, पहला, और इसका क्या है कार्बन, पहला कार्बन है, ठीक है। तो ये दोनों क्या बनाएंगे, राइबोज प्लस ग्वानिन, क्या बन जाएगा आपका, ग्वानोसिन बन जाएगा, ठीक है, ग्वानोसिन बन जाएगा। इसको देख लो। नेक्स्ट आपका कह रहा है थर्ड, कह रहा है पिरिमिडीन युक्त न्यूक्लियोसाइड, कौन से पिरिमिडीन, अभी क्या थे आपके प्यूरिन युक्त थे, अब क्या है पिरिमिडीन युक्त है, ठीक है, थाइमिन और साइटोसिन। कह रहा है यूरेसिल, थाइमिन और साइटोसिन आदि, यूरेसिल, थाइमिन और साइटोसिन आदि पिरिमिडीन क्षारक युक्त न्यूक्लियोसाइड के गुणों का अध्ययन करने पर यह देखा जाता है कि पिरिमिडीन क्षारक अपने पहले नाइट्रोजन के द्वारा शर्करा अवशेष के पहले कार्बन के साथ संयोजित रहते हैं, शर्करा के पहले कार्बन के साथ में जुड़े रहते हैं। इस आधार पर पिरिमिडीन न्यूक्लियोसाइड को उपर्युक्त संरचनाओं द्वारा प्रदर्शित किया गया है, ठीक है, उपयुक्त संरचनाओं द्वारा प्रयुक्त किया गया है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो आपके पिरिमिडीन क्षारक होते हैं, हाँ, इसमें आपका ये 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 भी आपका क्या होगा, नाइट्रोजन नाइन होगा, ठीक है, जो कि राइबोज के पहले कार्बन से लगा हुआ है, ठीक है। हम बात करेंगे पिरिमिडीन, तो इसमें आपको कुछ उपयुक्त संरचनाएं दे रखी हैं जिसमें आपके पिरिमिडीन क्षारक हैं जो कि आपके राइबोज शर्करा से जुड़े हैं, ठीक है, पहला नाइट्रोजन जुड़ा होगा राइबोज शर्करा के पहले कार्बन से। ठीक है, आपका साइटोसिन, साइटोसिन जो कि आप क्या क्या है, नाइट्रोजनस बेस है, तो इसका पहला नाइट्रोजन, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और ये छठा, तो पहला नाइट्रोजन किससे लगा होगा, राइबोज के पहले कार्बन से। किससे? राइबोज के पहले कार्बन से। और यहाँ पर OH ग्रुप नहीं है, इसलिए इसको क्या कह दिया? डीऑक्सी राइबोज कह दिया। क्या? डीऑक्सी राइबोज। इसमें कौन सा नाइट्रोजन बेस लगा हुआ है? साइटोसिन। तो इस आधार पर क्या हो जाएगा? साइट साइटिडीन। क्या हो जाएगा? साइटिडीन, जो कि डीऑक्सी राइबोज और साइटोसिन से मिलकर बना हुआ है। इसकी अगर हम बात करें तो क्या है आपका? यूरिडीन। तो इसमें क्या मिला होगा? यूरेसिल, जो कि जिसका पहला नाइट्रोजन राइबोज के पहले कार्बन के साथ लगा हुआ है, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्रेजेंट है, इसलिए ये कैसा होगा? केवल राइबोज है, ठीक है। तो राइबोज प्लस यूरेसिल, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? यूरिडीन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? यूरिडीन का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। ये पिरिमिडीन न्यूक्लियोसाइड है। ऊपर वाले जो क्या है आपके पिरिमिडीन न्यूक्लियोसाइड है, ठीक है। इसमें जो नाइट्रोजन बेस होगा वो कौन सा होगा? पिरिमिडीन टाइप का होगा, ठीक है। कौन से प्रकार का होगा आपका? पिरिमिडीन प्रकार का होगा, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। आज का अपना क्वेश्चन न्यूक्लियोटाइड क्या है, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड बराबर क्या था और न्यूक्लियोसाइड बराबर क्या था, बताओ जरा। न्यूक्लियोटाइड में क्या कहते हैं आपका और न्यूक्लियोसाइड में क्या था? तो न्यूक्लियोसाइड की अगर हम बात करें तो न्यूक्लियोसाइड में कोई भी आपका नाइट्रोजनस बेस था, प्लस किसके साथ में था, क्या? शुगर था। क्या था? शुगर था। और अगर हम न्यूक्लियोटाइड की बात करें तो न्यूक्लियोटाइड में क्या था आपका, कोई न्यूक्लियोटाइड में आपका क्या था? न्यूक्लियोसाइड था। क्या था? न्यूक्लियोसाइड था, ठीक है। न्यूक्लियोसाइड प्लस आपका क्या था इसमें? फास्फेट समूह था। क्या था? फास्फेट समूह था, ठीक है। या हम कह सकते हैं कि जो हमारा न्यूक्लियोटाइड होता है, क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड, sorry N U C L E O T I D E, nucleotide की अगर हम बात करें तो इसमें क्या हो सकता है आपका, एक तो नाइट्रोजनस बेस होगा, प्लस क्या होगा आपका शुगर होगा, प्लस क्या होगा आपका, क्या बच गया, फास्फेट ग्रुप बच गया, ठीक है, फास्फेट ग्रुप बच गया। तो ये तीनों चीजें होंगी किसमें, न्यूक्लियोटाइड में। क्या क्या होगा आपका, एक नाइट्रोजनस बेस, शुगर और आपका क्या होगा, एक फास्फेट समूह होगा, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा आपका न्यूक्लियोटाइड। जबकि न्यूक्लियोसाइड में क्या होता है आपका नाइट्रोजनस बेस, जो कि आपका क्या हो सकता है, प्यूरिन बेस हो सकता है और पिरिमिडीन बेस हो सकता है, ठीक है। प्यूरिन में क्या क्या होता है आपका, एडेनिन और ग्वानिन, और थायमिन की अगर हम पिरिमिडीन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या हो जाता है आपका, साइटोसिन और थायमिन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि न्यूक्लियोसाइड क्या होता है और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड क्या होता है, फास्फोएस्टर बॉन्ड क्या होता है, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.